Hello friends, welcome to Learning Way. So guys, इस वीडियो में बात करने वाले हैं सभी महत्वपूर्ण IPC धाराओं को लेकर के, और इसको हम याद करेंगे बहुत ही सिंपल और इजी trick से, क्योंकि ये सारी धाराएं पुलिस के सभी एग्जाम में सबसे ज्यादा बार रिपीट हुई हैं, तो इनको हम यहाँ पे आज याद करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले। उससे पहले हम समझ लेते हैं कि ये IPC है क्या। IPC की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन पेनल कोड, हिंदी में इसको बोला जाता है भारतीय दंड संहिता। अब हम शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं धारा एक को लेकर के। धारा एक के अंतर्गत बताया गया है संहिता का नाम और उसके प्रवर्तन का विस्तार। यानी कि अगर मैं बात करूं तो धारा एक के अंतर्गत बताया गया है कि ये जो IPC है ये एक्चुअल में है क्या। IPC का पूरा का पूरा जो एक्सप्लेनेशन है वो धारा एक के अंदर दिया गया है। अब आप इसको कैसे याद रखेंगे, देखिए जैसे कि अगर मैं बात कर लेता हूं, अगर आप कोई भी अपनी नोटबुक बनाते हैं, उस नोटबुक के पहले पन्ने पे आप लिखते हैं कि ये किस सब्जेक्ट की नोटबुक है। इसी तरीके से धारा एक में बताया गया है कि भाई IPC पहले आप समझ तो लें IPC है क्या। तो ये बात कहां पे लिखी हुई है, धारा एक में लिखी हुई है। आगे हम बात कर लेते हैं और नेक्स्ट है हमारे पास धारा बाईस। धारा बाईस के अंतर्गत क्या बताया गया है, चल संपत्ति की परिभाषा। चल संपत्ति को इंग्लिश में कहते हैं मूवेबल प्रॉपर्टी। अब इसको हम समझ लेते हैं कि पहले मूवेबल प्रॉपर्टी होता क्या है, फिर हम इसको trick से रिलेट करेंगे। सबसे पहली बात तो देखिए आपके सामने है ट्रैक्टर। अब ट्रैक्टर क्या है भाई, ज्यादा पैसे का मिलता है और इसको आप क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, तो ये आता है मूवेबल प्रॉपर्टी की श्रेणी में। इसी तरीके से मैं कार को लेकर के बात कर लूं तो कार भी क्या है, मूवेबल प्रॉपर्टी है, जिसको आप क्या कर सके, एक जगह से दूसरी जगह ले आ सके। इसी तरीके से गाय भैंस हो गई तो ये भी क्या है, मूवेबल प्रॉपर्टी है। अब ये मूवेबल प्रॉपर्टी की बात करी गई है किसके अंदर, धारा बाईस के अंतर्गत। अब इसको आप कैसे याद रखेंगे, तो बाईस और मैं बात कर रहा हूं किसकी, मूवेबल प्रॉपर्टी मतलब भैंस, तो भैंस और बाईस, भैंस और बाईस, इस तरीके से हम रिलेट कर लेंगे कि धारा बाईस के अंतर्गत बताया गया है मूवेबल प्रॉपर्टी को लेकर के। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पे धारा चौबीस, और धारा चौबीस की बात करता है कि बेईमानी की परिभाषा। एक्चुअल में बेईमानी है क्या, ये बात कही गई है धारा चौबीस में। अब देखिए ये क्या है, ये मैंने बेसिकली आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताया है, अदरवाइज लेने की जरूरत नहीं है कि इसको हम कैसे रिलेट करेंगे। देखिए क्या होता है, घरों में काम करने के लिए जो बाई होती है, ठीक है ना, तो बाई क्या, बाई ने बेईमानी से क्या करा, दो की चार कर दी। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे कि धारा चौबीस में बेईमानी की परिभाषा दी गई है। आगे हम बात कर लेते हैं धारा चौंतीस, और धारा चौंतीस के अंतर्गत बताया गया सामान्य आशय, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है कॉमन इंटेंशन। अब इसको आप पहले समझ लेते हैं कि ये सामान्य आशय क्या होता है, उसके बाद हम इसको trick से रिलेट करेंगे।
फॉर एग्जाम्पल, एक कोई व्यक्ति अपराध करने चला और दूसरा भी उसमें इन्वॉल्व हो जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, कॉमन इंटेंशन बोलते हैं। जैसे कि मान लीजिए ये एक चींटी है और ये खाना रखा हुआ है, तो ये चींटी इस खाने के पास जाती है तो बाकी भी क्या करती हैं, सारी देख करके इसी के पीछे लग जाती हैं, तो इसको बोलते हैं सामान्य आशय, मतलब कि कॉमन इंटेंशन। अब इसको आप कैसे याद रखेंगे, देखिए इसमें बात आ रही है चौंतीस और मैंने आपको एग्जांपल दिया किसका, चींटी का, तो चींटी और चौंतीस है ना, तो इस तरीके से हम इसको रिलेट कर लेंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं धारा चालीस को लेकर के, और धारा चालीस में बात कर लेता है कि अपराध की परिभाषा, अपराध किसको बोला जाएगा। तो देखिए इसके सामने मैंने एक आपके सामने एक पिक्चर लगा रखी है। इस पिक्चर में क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, उसको मार रहा है। तो इसका मतलब ये है कि किसी को तोड़ना फोड़ना भी क्या है, अपराध है, है ना। तोड़ना और फोड़ना, मैंने क्या वर्ड बोला है, फोड़ना, है ना। तो ये जो फोड़ना और फोड़ने को हम रिलेट कर ले किससे, चालीस से। तो इस तरीके से हम ध्यान रखेंगे किसी को तोड़ना और फोड़ना, है ना, वो क्या कहलाता है, धारा चालीस, मतलब कि अपराध की परिभाषा बताता है। आगे हम बात कर लेते हैं, और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, धारा चौरासी। धारा चौरासी को लेकर के बात करें तो इसमें लिखा हुआ है कि विकृत चित्त व्यक्ति का कार्य। अब पहले यहाँ पे ये जो विकृत चित्त व्यक्ति है इसका मतलब समझ लेते हैं। इसका मतलब ये होता है कि स्वास्थ्य मस्तिष्क जिसका ना हो, जिस व्यक्ति का ना हो, जो मानसिक रोगी हो, जो मंद बुद्धि हो, जो पागल हो और जिसको अच्छे बुरे की समझ ना हो, ये सारी की बात कही गई किसमें, धारा चौरासी में, यानी कि ऐसे व्यक्ति का कार्य। अब इसको देखिए क्या कहते हैं, इसको बोला जाता है मैकनॉटन लॉ। तो इसके पीछे की पूरी कहानी समझ लेते हैं। देखिए कि हुआ क्या था, मैकनॉटन बेसिकली एक व्यक्ति थे जिन्होंने क्या करा था, यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री रॉबर्ट पील को, रॉबर्ट पील समझ करके उनके सेक्रेटरी ड्रम्ड को गोली मार दी थी, ठीक है। लेकिन ये जो मैकनॉटन थे ये क्या थे, मानसिक रोगी थे, तो इस वजह से इनको इस धारा के धारा चौरासी के तहत इनको संरक्षण प्राप्त हो गया था। अब एक बात यहां पे और ध्यान रखिएगा कि अगर मैं बात कर लेता हूं नशे की हालत में या शराब की हालत में अगर कोई ऐसा अपराध करता है तो उसको धारा चौरासी के अंतर्गत संरक्षण नहीं मिलता है। अब इसको हम कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए ये व्यक्ति है, शराब पी रहा है, तो ये शराब ज्यादा पीता है, नशा करता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, चरसी, और चरसी को हम चौरासी से रिलेट कर लेंगे। लेकिन जब बात चौरासी की आ रही है, चौरासी को हम बोलेंगे चरसी, मतलब नशे की बात, तो हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि चौरासी के अंतर्गत नशे का संरक्षण नहीं है, मतलब वही इंसान को दी जाएगी जो मंदबुद्धि हो या फिर पागल हो या फिर अच्छे बुरे की समझ ना रखता हो। आगे हम बात कर लेते हैं और नेक्स्ट है हमारे पास धारा तिरपन। धारा तिरपन को लेकर के बात करें तो इसके अंतर्गत बात करी गई है दंड के प्रकार को लेकर के। अब इसको हम यहाँ पे बहुत डिटेल में पढ़ेंगे और काफी सारी चीजें यहां से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि दंड के प्रकार धारा तिरपन में।
मृत्युदंड होता है, आजीवन कारावास है, कारावास है, संपत्ति का संपहरण है और आर्थिक दंड है। एक एक करके समझेंगे। मृत्युदंड को लेकर के बात करें तो सिंपल सी बात यही है कि इंसान को फांसी दे दी जाती है, खत्म हो गई बात। आजीवन कारावास में क्या होता है कि पूरी उम्र आपको जेल में बितानी पड़ती है। कारावास की बात कर लेते हैं तो कारावास के अंतर्गत दो बातें आती हैं, एक तो आता है कठिन कारावास और एक आता है सादा कारावास। कठिन कारावास में यह है कि आपको जेल में रह करके काम भी करना पड़ेगा। सादा कारावास में आपको क्या है, सिर्फ और सिर्फ जेल में रहना पड़ेगा, काम नहीं करना पड़ेगा। संपत्ति का संपहरण यानी कि संपत्ति आपकी जब्त कर ली जाती है। आर्थिक दंड का मतलब यह है कि आपको कुछ ना कुछ जुर्माने की रकम देनी पड़ती है जो कि तय करती है कोर्ट के द्वारा। ठीक है, ये बात हो गई दंड के प्रकार को लेकर के। अब देखिए इसको अगर हम रिलेट करें तो तिरपन, इसको हम बोले थोड़ा सा तेरेपन, पन और दंड, पन और दंड, इस तरीके से हम इसको रिलेट कर लेंगे। आगे हम बात कर लेते हैं धारा चौवन को लेकर के, और धारा चौवन के अंदर बताया गया है कि मृत्यु दंडादेश का रूपांतरण, यानी कि यहां पे बात कर रहे हैं सजा को कम करने की। तो ध्यान रखिएगा धारा चौवन में बताया गया है कि सजा को कम करने का प्रावधान है, जब अनुमति मिलेगी तभी होगा ऐसा। धारा तिरसठ के अंतर्गत क्या बताया गया है कि आर्थिक दंड यानी कि जुर्माने की रकम, वही मैंने बताया ना अभी मैंने आपको आर्थिक दंड एक्सप्लेन करा है, तो उसी को लेकर के बात करी गई है धारा तिरसठ के अंतर्गत। अब देखिए इसको हम कैसे रिलेट करेंगे। अगर हम बात करें जैसे किसी के ऊपर जुर्माना लग जाता है तो क्या करते हैं उसमें भाई जिनसे पैसा मांगती है तो वो लोग पैसे को क्या कर जाते हैं, तरस जाते हैं। तो तरस है तिरसठ, तरस से तिरसठ, इस तरीके से हम इसको रिलेट कर लेंगे कि धारा तिरसठ के अंतर्गत जुर्माने की रकम को लेकर के बात करी गई है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं धारा चौसठ, और धारा चौसठ में बताया गया है कि जुर्माना ना देने पर कारावास। ठीक है, अब लोग क्या होते हैं, लोग चौड़े होकर के बोलते हैं कि कितना पैसा चाहिए, है ना, तो चौड़े होकर के बोलते हैं कितना पैसा चाहिए, यानी कि जो जुर्माना नहीं दे पाया है, जो पैसा नहीं दे पाया उसको क्या करना पड़ेगा, बदले में कारावास हो जाएगी। तो ध्यान रखिएगा धारा चौसठ के अंतर्गत बताया गया है कि यहाँ पे जुर्माना ना देने पर कारावास होगा। तो रिलेट करने का मैंने बताया दी कि चौड़े होकर के लोग बताते हैं कि कितना पैसा चाहिए, है ना, कितना पैसा बोलिए, तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे धारा चौसठ में ये बताया गया है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं धारा इकहत्तर, और धारा इकहत्तर के अंतर्गत बताया गया कि कई अपराधों से मिलकर बने अपराध के लिए दंड। इसका सिंपल सा मतलब क्या है, इसको समझ लेते हैं कि एक साथ मिलकर एक अपराध, है ना, साथ मिलकर एक अपराध, तो इसी से क्या हो जाएगा इकहत्तर, और इकहत्तर में ध्यान रखेंगे कि कई अपराधों से मिलकर के बने अपराध के लिए दंड की बात कही गई है धारा इकहत्तर में। आगे हम मूव कर लेते हैं और हम अब हम बात कर लेते हैं धारा एक सौ छियालीस। धारा एक सौ छियालीस में क्या कहा गया है कि बल का प्रयोग कानून के खिलाफ करना, जिसको बोलते हैं बलवा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा बलवे को लेकर के जो बात करी गई है वो धारा एक सौ छियालीस में करी गई है, और बलवा जो है वो निजी स्थान पर होता है।
किसमें कहा गया है? एक सौ छियालीस में। तो हम इस तरीके से रिलेट करेंगे कि एक भी छल नहीं कानून के खिलाफ, इस तरीके से याद रखेंगे। एक सौ छियालीस मतलब एक भी छल नहीं कानून के खिलाफ, तो इस तरीके से हम इसको रिलेट करेंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं धारा एक सौ उनसठ में। धारा एक सौ उनसठ में बात करी गई है किसको लेकर के? दंगे को लेकर के। अब देखिए जब भी दंगा होता है, ठीक है, मारधाड़ होती है, तो क्या होता है? एक पांव नहीं, है ना, एक पांव से मतलब पांच और नौ से मतलब नहीं, तो एक पांव नहीं यानी कि धारा एक सौ उनसठ में बात करी गई है दंगे को लेकर के। अब जाहिर सी बात है भाई दंगा होगा तो दंगे का दंड भी दिया जाएगा, तो ध्यान रखेंगे धारा एक सौ साठ में बात करी गई है दंगे के दंड को लेकर के। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है कि मिथ्या साक्ष्य। अब इस मिथ्या साक्ष्य को पहले हम समझ लेते हैं कि मिथ्या साक्ष्य होता क्या है। धारा एक सौ इक्यानबे में इसका मतलब यह होता है कि झूठे सबूत पेश करना, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? मिथ्या साक्ष्य बोलते हैं। अब बात आई किसकी? झूठ की, झूठे सबूत पेश करना। तो झूठ क्या होता है? एक ना एक दिन पकड़ा जाता है, ठीक है, तो एक पहले आप लगा देंगे, ना मतलब नौ और एक, तो एक सौ इक्यानबे धारा एक सौ इक्यानवे बताया गया मिथ्या साक्ष्य को लेकर। आगे हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ दो। धारा तीन सौ दो बात कर लेती है हत्या का दंड। अब इसको आप कैसे रिलेट करेंगे? तीन सौ दो मतलब तीन से दो, अभी ये तीन थे, अब तीन से क्या हो गया? दो, तो तीन सौ दो में बात करेंगे किसको लेकर के? हत्या को लेकर के। तीन से दो कर दिए, एक की मृत्यु हो गई, हत्या कर दी, तो इस तरीके से हम इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ चार बी, और इसके अंतर्गत बात करी गई है दहेज मृत्यु को लेकर के, यानी कि शादी के सात वर्ष के अंदर। तो ये सब बातें आती हैं किसके अंदर? धारा तीन सौ चार बी के अंतर्गत। आगे हम मूव कर लेते हैं और अब हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ नौ। धारा तीन सौ नौ में बताया गया है कि आत्महत्या का प्रयत्न। अब देखिए आत्महत्या की अगर मैं बात कर लेता हूं तो आत्महत्या क्या तीन सौ नौ है ना, तो इसको हम कैसे रिलेट करेंगे कि धरती, थर्टी की बात करें ना, इसमें देखिए क्या रहा है थर्टी, तो धरती पर नहीं है ना, थर्टी को हम क्या क्या रिलेट करें धरती, और नौ को मतलब नहीं, तो धरती पे नहीं, भाई जो आत्महत्या कर लेगा वो धरती पे नहीं रहेगा, तो आत्महत्या का प्रयत्न धारा तीन सौ नौ के अंतर्गत आता है। अब नेक्स्ट है हमारे पास तीन सौ बारह, और तीन सौ बारह के अंतर्गत बात करता है गर्भपात करना। तो गर्भपात करना, इसको थोड़ा सा मैं रिलेट करता हूं कि तीन सौ बारह गर्भपात ना कराना ग्यारह, मतलब ये क्या है, इसको समझा रहे हैं कि भाई देखिए धारा तीन सौ बारह गर्भपात ना कराना यारा, वरना कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। लेकिन एक बात है कि जीवन अगर बचाना आवश्यक हो तो यह अपराध नहीं है।
आगे हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ छब्बीस ए। धारा तीन सौ छब्बीस ए में बताया गया है कि तेजाब फेंकना, ठीक है, तेजाब फेंकने को लेकर के बात करी गई है किसके अंतर्गत, तीन सौ छब्बीस के अंतर्गत। अब इसको कैसे याद रखेंगे, तो देखिए तीन सौ छब्बीस, तो तीन सौ छब्बीस में हम क्या बोले, पहले इसको मैं अलग अलग कर ले रहा हूं। बत्तीस, बत्तीस को मैं रेट करूं किससे, बत्ती से, बत्ती और छह मतलब छू लिया। अगर मैं बत्ती को छू छू लूंगा तो जल जाऊंगा, किसके तरीके से, तेजाब के तरीके से। तो ध्यान रखेंगे तेजाब फेंकने का जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ छब्बीस में दिया गया है, ठीक है। इसको लेकर के जो सजा दी गई है वो तीन सौ छब्बीस ए में। आगे हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ छिहत्तर, और ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है कि बलात्कार का दंड। तो देखिए भाई बिल्कुल सिंपल सी बात है, अगर मैं बात कर लेता हूं यहाँ पे रेप को लेकर के बात करेगी तो तीन सौ छिहत्तर, और बलात्कारी कैसे होते हैं, बहत्तर, कैसे होते हैं, जानवर के तरीके से होते हैं, है ना। तो तीन सौ छिहत्तर बलात्कारी होते हैं बहत्तर। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे धारा तीन सौ छिहत्तर में बलात्कार की परिभाषा दी गई है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ अठहत्तर, और तीन सौ अठहत्तर में बताया गया है क्या, चोरी को लेकर के बात करी जाती है, ठीक है। अब इसको देखो हम कैसे याद रखेंगे, तीन सात, ठीक है, तीन सात को मैं क्या कर लूं, मैं इसको बोल सकता हूं सैंतीस को मैं बोलूं सोती, ठीक है, और जब सोती हैं तो आठ को मैं रिलेट कर लेता हूं हाथ, तो जब सब सोते हैं तो क्या कर लेता है इंसान, हाथ साफ कर ले जाता है। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे तीन सौ अठहत्तर में चोरी की बात कही गई है। अब अगर चोरी होगी तो जाहिर सी बात है कि उसकी सजा भी होगी, तो धारा तीन सौ उन्यासी के अंतर्गत बात करी गई है चोरी के दंड को लेकर के। आगे हम बात कर लेते हैं धारा तीन सौ नब्बे, और तीन सौ नब्बे में बताया गया है कि लूट, लूट किसको कहेंगे। अब लूट के अंतर्गत अगर मैं बात कर लेता हूं तो इसमें चार व्यक्ति शामिल हो तो इसको हम क्या बोलते हैं, लूट बोलते हैं। इसी तरीके से अगर मैं बात कर लेता हूं धारा तीन सौ इक्यानवे, तो इसके अंतर्गत बात आती है डकैती को लेकर के, और डकैती को अगर मैं बोलूं तो क्या कहूंगा कि चार व्यक्ति से अधिक जिसमें होंगे उसको हम क्या बोलेंगे, डकैती बोलेंगे। अब देखिए तीन सौ नब्बे क्या लूट है, तो देखिए कैसे इसको रिलेट करेंगे। तीन देखिए किसके तरीके से बना हुआ है, ला के तरीके से, और नाइन को देखिए अगर मैं थोड़ा सा ऐसे बना दूं तो ये देखिए मात्रा के तरीके से बना हुआ है, ऐसे करके मात्रा के, है ना। और टा देखिए, टा कुछ जीरो के तरीके से बना हुआ है। तो ध्यान रखेंगे कि तीन सौ नब्बे में लूट को लेकर के बात करी गई है। आगे हम मूव कर लेते हैं और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे धारा चार सौ निन्यानवे। धारा चार सौ निन्यानवे बात कर लेता है मानहानि को लेकर के, और समझ लेते हैं कि ये मानहानि होता क्या है, ठीक है। आने वाले शब्द यानी कि असत्य कथन, किसी को किसी के बारे में आप गलत बोल रहे हो, ठीक है, गलत चीजें प्रोपिगेट कर रहे हो, तो ये बात आती है किसके अंतर्गत, मानहानि के अंतर्गत, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे धारा चार सौ निन्यानवे में बात करी गई है मानहानि को लेकर के। जाहिर सी बात है कि अगर मानहानि करी जाएगी, मानहानि की परिभाषा दी जाएगी तो उसको उसको लेकर के दंड भी दिया जाएगा। तो धारा पांच सौ में बात करी गई है मानहानि के दंड को लेकर के। लास्ट हम लोग बात कर लेते हैं धारा पांच सौ ग्यारह को लेकर के, और इसके अंतर्गत बात करी गई है अपराध का प्रयत्न, ठीक है, यानी कि अपराध के प्रयत्न को लेकर के बात करी गई, किसके लेकर के, पांच सौ ग्यारह को लेकर के। सो गाइस ये थे आपकी महत्वपूर्ण IPC धाराएं जिनको हम लोगों ने याद करा है बहुत ही सिंपल और इजी trick से। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करेगा इस और लोगों को शेयर करिए जिससे और लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So friends, thank you and all the very best for your examination.